आकृति 6.17 में POQ एक रेखा है। फिर कह रहा है किरण OR, किरण OR रेखा PQ पर लंब है। किरणों OP और OR के बीच OS एक अन्य किरण है। अच्छा, किसके किसके बीच? OP और OR के बीच एक अन्य किरण कौन है? OS है। हमें यह सिद्ध करके दिखाना है। चलिए देखते हैं दिया क्या है। दिया है कि POQ एक रेखा है, एक रेखा है, और क्या है कि जो किरण आपकी OR है ना, वह लंब है PQ पर। इतना काफी है। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है कि एंगल ROS बराबर होगा one by two of angle QOS minus का एंगल POS, समझे ना। चलिए तो इसको हम लोग यहाँ पे सॉल्व करते हैं। तो चलो इसका प्रमाण देखते हैं। अच्छा, हम देख रहे हैं कि OR लंब है PQ पर, ये तो हमारे पास दिया हुआ है। तो जब ये लंब है तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं कि angle POR, POR लिख दो बराबर एंगल QOR बराबर 90 डिग्री। देख रहे हो ना, यह लंब है इस पर, तो एंगल POR यानी कि ये पूरा एंगल और एंगल QOR, ये दोनों क्या होंगे, नब्बे नब्बे होंगे। समझ रहे हैं ना बात को। अब देखिए इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, इसी के अनुसार चलेंगे। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एंगल QOS लिखता हूँ, जो कि यहाँ पे यूज हुआ है QOS। तो QOS देखो ध्यान से फिगर में, QOS यह किसके बराबर होगा, तो इस कोण के और इस कोण के, इन दोनों कोणों के योग के बराबर हो रहा है ना। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं angle QOR प्लस में एंगल ROS। देख लो QOR और ROS इन दोनों के योग के बराबर ही ना होगा आपका QOS होगा। चलिए अब इसको समीकरण एक मान लेता हूँ, ठीक है। अब इसके बाद देखो उसी प्रकार से अगर मुझे लिखना हो एंगल ये वाला दूसरा वाला POS, देखो कहाँ है POS, POS यानी यह वाला, तो यह कैसे आएगा, तो हम लोग लिख सकते हैं एंगल POR में से, देखो POR यानी इस पूरे में से घटा देना होगा इसको, तो ये बच जाएगा, ये ना हमें चाहिए POS, तो POS किसके बराबर होगा, तो एंगल POR में से ये आपका ROS घटा देंगे, पी ओ आर में से क्या करेंगे? एंगल ROS घटा देंगे। ये आपका समीकरण दो हुआ, ठीक है। अब यहाँ पे समीकरण एक में से समीकरण दो को घटा देते हैं, डायरेक्ट भी घटा सकते हैं, यहीं पे डायरेक्ट घटा सकते हैं। लिख देते हैं कि समीकरण एक से समीकरण दो को घटाने पर, ठीक है, ऐसे भी लिख देंगे तो कोई बात नहीं है। तो देखो angle Q O S minus का एंगल POS बराबर में angle Q O R plus angle R O S minus का एंगल POR और फिर माइनस का एंगल ROS, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब आगे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर angle QOS minus का एंगल POS बराबर में एंगल QOR, इसके मान की बात करते हैं तो QOR का मान यहाँ पे देखो 90 है, ठीक है, और प्लस में एंगल ROS। अब देखो POR भी आपका क्या है, 90 है, तो माइनस का 90 और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा एंगल ROS, इसका कोई मान तो यहाँ है नहीं, ठीक है, तो ये 90 से 90 कट जाएगा, ये दोनों मिलकर क्या होगा, two angle ROS बराबर में क्या होगा, एंगल QOS और माइनस का एंगल POS, ये रह जाएंगे भाग में, तो हो जाएगा one by two angle QOS minus का एंगल POS बराबर में एंगल ROS। तो यही ना हमें प्रूव करके दिखाना था, तो ये आपका प्रमाणित हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। One by two into Q O S minus का POS किसके बराबर हो जाएगा, एंगल ROS के। Question number.